रीठी श्री रामचान की मंदिर प्रांगन रीठी में चल रही श्रीमद भागवद कथा, एवन विश्नु महायग्य में छट्वें दिन भगवान श्री कृष्ने एवं रुकमनी जी का विवाह उत्सा पूरे धूमधाम और उत्साह के साथ मनाया गया, पूरे पंडाल में उजारों की संख्या में मौजूद शद्धालू ने कथावाचक दीदी रादा शर्मद्वारा, गाय विवाह भजनों पर छूमते नजर आये लोगों में खासा उत्साह देखा गया, साथी श्री कृष्ण रुकमनी जे का विदिवत जयमाल के साथ सुसज्जेता कर्शनग जहां की निहारते ही बनती थी, इससे पूर्व तथा व्यास दीदी रादा शर्मा व्रिंदावन दाम ने कहा कि आज जीवन में आवशक्ता है, भगवान श्री राम के आदशों को उतारने के यदि हम उनके आदशों का अनुसरन करेंगे तो हमारा समाज निश्चित तोर पर आगे बढ़ेगा, उन्होंने आज समाज में बेटियों को शिक्षित करने और आगे बढ़ाने की भी लोगों से आग्रे किया, रिठी हरिश रंकरबाइन की रिपोर्ट MP यूज कास्ट, प्रभू कहने लगे मामा, हम पे तो पकड़ो ही आगे छोड़ो तो आप अहीं जाएं, एक बार जिसको पकड़ लेते फुरुस को छोड़ते नहीं है, केशो को पकड़ा, और केशो को पकड़ करके गजिट के हुए नीचे लिखर के आए, हर हुआ, संत लिखने लगे, परमात्मा की ये दिवा, इनका अबतरण ही सी दिए हुआ, जब जब होगी धैदर मस्टी दिवाजी, जब जब होगी धैदर मस्टी दिवाजी, जब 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 जोलेटर मस्टी दिवा, आज कंस का उधार हुआ, कहा जाता है, लाखों मरनारी के चेहरे की हसी को पंस ने छीन लिया था, आज तंस के पापों का भड़ा भड़ गया था समय आया उधार हुआ उधार होने के बाद सबसे पहले भगवांस्री किष्ण पहुंचे वो गुशेन नाना को मुप्त बात नहीं सुन पाई मैं चला गया गोपुई में मुझे छमांगर देगा